बिहार से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें, बिहार के अररिया में सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप के झटके सुबह करीब साढ़े पाँच बजे महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 4.3 मापी गई। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी ने भूकंप से किसी तरह के जान माल के नुकसान की पुष्टि नहीं की है। वहीं पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। यहां 4.3 तीव्रता का भूकंप आया। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी ने एक ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। भूकंप बुधवार को सुबह साढ़े पाँच बजे आया। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप 10 किलोमीटर की गहराई में आया। इससे पहले पश्चिमी नेपाल में मंगलवार को 6:50 पर 4.1 तीव्रता का भूकंप आया था। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। राष्ट्रीय भूकंपीय केंद्र काठमांडू के अनुसार इस घटना में किसी तरह के नुकसान या किसी के हताहत होने की कोई सूचना नहीं है। वहीं आपको बता दें, भूकंप के आने की मुख्य वजह धरती के अंदर प्लेटों का टकराना है। धरती के भीतर सात प्लेट्स होती हैं जो लगातार घूमती रहती हैं। जब ये प्लेटें किसी जगह पर आपस में टकराती हैं तो वहां फॉल्ट लाइन जोन बन जाता है और सतह के कोने मुड़ जाते हैं। सतह के कोने मुड़ने की वजह से वहां दबाव बनता है और प्लेट्स टूटने लगती हैं। इन प्लेट्स के टूटने से अंदर की एनर्जी बाहर आने का रास्ता खोजती हैं, जिसकी वजह से धरती हिलती है और हम इसे भूकंप मानते हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।